सर एक बड़ा इंटरेस्टिंग एक्शन होने जा रहा है जिसमें अभी तक आप हमेशा Ex Date और Record Date को याद रखते थे। Ex Date मतलब यानी कि किसी शेयर में कोई डिविडेंड आ रहा है, बोनस आ रहा है, मर्जर डीमर्जर है या किसी भी तरह का कोई कॉर्पोरेट एक्शन है, तो उसके लिए एक कंपनी तारीख तय करती है, उसको कहते हैं Ex Date. Ex Date का मतलब यह कि उस तारीख के बाद उन शेयरों को अगर खरीदा बेचा जाएगा तो उसमें से वो बेनिफिट निकल जाएगा। जैसे कि समझिए कि किसी कंपनी में, जैसे वेदांता में फॉर एग्जांपल बीस रुपए का डिविडेंड है और उसकी आज Ex Date है, यानी कि अब अगर आप Ex Date के बाद उस शेयर को खरीदते तो आप डिविडेंड के हकदार नहीं होंगे, वो एक्स डिविडेंड होकर ट्रेड करेगा।
जी।
तो वो डेट है, वो Ex Date हो जाएगी। Record Date क्या होती है? वो डेट उस दिन आपके अकाउंट में वो शेयर होने चाहिए।
जी।
Ex Date के बाद Record Date आती है और Record Date के दिन आपके अकाउंट में वो शेयर है तो आपको डिविडेंड मिलेगा। सेम बोनस शेयर के लिए, राइट्स इशू के लिए, मर्जर एक्विजिशन वाले, मर्जर डीमर्जर के लिए ये Ex Date और Record Date का फॉर्मूला है।
जी।
अब 27 जनवरी यानी कि शुक्रवार से T+1 settlement लागू हो रहा है। अभी T+2 है, राइट? तो आज शेयर खरीदे, दो दिन बाद आपका सेटलमेंट होगा। लेकिन T+1 शुक्रवार को खरीदेंगे या बेचेंगे, सोमवार को सेटलमेंट हो जाएगा। Record Date आमतौर पर बाद में आती है, दो दिन बाद में, क्योंकि सेटलमेंट के बाद आज खरीदा है, दो दिन बाद सेटल होगा, फिर शेयर आपके अकाउंट में आएंगे, आपके अकाउंट में से निकलेंगे, राइट? लेकिन अब आज और कल ही हुआ तो यही जो खेल है, यही जो समस्या है, इस पर पूरी डिटेल से, विस्तार से रिसर्च और इंफॉर्मेशन लेकर आए हैं हमारे वरिष्ठ सहयोगी ब्रजेश कुमार। ब्रजेश बताइए।
बिल्कुल, इसमें जो सबसे बड़ी समस्या है कि बहुत अच्छी बात की जो ये चीज़ होने जा रही है, T+1 इम्प्लीमेंट होने जा रहा है पूरी तरह से कल से, लेकिन इसमें एक बात की सफाई नहीं आई है, वो ये कि Record Date और Ex Date क्या होगा।
हम्म।
क्योंकि पहले ये था कि एक दिन का अंतर रहता था, तब T+2 का सिस्टम था। अभी जो है इनफॉर्मली तो लोगों को पता है कि Record Date और Ex Date एक ही होगा, लेकिन फॉर्मली इस पर कोई कम्युनिकेशन नहीं है एक्सचेंजेस की ओर से, क्लियरिंग कॉर्पोरेशंस की ओर से। मैं आपको तीन एग्जांपल बताता हूं और तीनों में आप डेट देखिए।
हम्म।
हिंदुस्तान जिंक ने तेरह रुपए का इंटरिम डिविडेंड का ऐलान किया है, इसकी Ex Date है सत्ताईस जनवरी, Record Date है तीस जनवरी।
करेक्ट, ओके।
एक एग्जांपल। सीमेंस इंडिया डिविडेंड दस रुपए का, Ex Date तीस जनवरी, Record Date इकतीस जनवरी। सीएलएल प्रोडक्ट्स डिविडेंड तीन रुपए का, ex date first February, record date first February.
अच्छा।
ये कैसे?
<laughs>
ये तो अनिल जी, ये तो मतलब आप Ex Date का भी फायदा उठा सकते हैं हिंदुस्तान जिंक में, लेट से 27 को डिविडेंड एडजस्ट होने दीजिए, तेरह रुपए सस्ता आपको स्टॉक मिलेगा और T+1 है, मंडे तक आपके अकाउंट में आ ही जाएगा जो Record Date है, तो आपको डिविडेंड का भी फायदा मिल जाएगा।
हाँ। करेक्ट, हाँ।
दोनों तरफ कैसे होगा सर ये?
अब इसमें मुझे लगता है कि वैसे तो ऑलरेडी ये अनाउंसमेंट आ चुका है कि 27 जनवरी से आपका T+1 लागू हो रहा है, लेकिन मुझे जो लगता है कि हिंदुस्तान जिंक में जब ये ऐलान किया गया था डिविडेंड का, तो शायद उन्होंने इस बात को ध्यान में नहीं रखा होगा कि Ex Date और जो नहीं तो हमेशा वो फॉर्मूला चलता है ना दो दिन बाद का Record Date डाल दो।
हम्म। हाँ, T+1 है। हम्म। हम्म। करेक्ट, यस।
तो आई थिंक वो एक वजह है।
एग्जैक्टली
और अगर ये इस हिसाब से किया गया तो जो लोग सत्ताईस तारीख के बाद तीस तारीख को मार्केट खुलेगा और अगर किसी ने तीस को खरीद लिया तो उनके लिए भी आ सकता है।
हम्म। हम्म। इनके लिए भी सकता है।
नहीं सत्ताईस के बाद सॉरी अट्ठाईस सत्ताईस को सत्ताईस को ले लिया या अट्ठाईस को खरीद लिया।
सत्ताईस को खरीद लिया। सत्ताईस को एडजस्टमेंट के बाद खरीद लिया। हाँ अट्ठाईस सैटरडे बट चलिए।
अच्छा अट्ठाईस अट्ठाईस हाँ सत
बट सीमेंस के केस में भी सर आप ऐसे कर सकते हैं।
से तो अब मेरे ख्याल से अब जो होगा वो ये होगा कि Record Date और Ex Date आपको सेम डे रखनी पड़ेगी तभी जाके हो पाएगा राइट?
हाँ।
बिल्कुल होना यही चाहिए, इनफॉर्मली कम्युनिकेशन यही है, लेकिन ऑफिशियली कोई किसी तरह का सर्कुलर या कम्युनिकेशन नहीं है। इसकी वजह से हम देख रहे हैं कि तीन कंपनियों में तीन तारीखें हैं।
हम्म तो और तीनों के डिविडेंड अभी आ रहे
हम्म।
हाँ, इसी ट्रांजिशन कह लें, हाँ,
हैं। ये सत्ताईस से तारीख से लेके एक तारीख के बीच में।
यस
सो अगर सत्ताईस तारीख है आपका शुक्रवार,
ट्रांजिशन पीरियड में
हम्म।
अट्ठाईस उनतीस हो गई आपकी छुट्टी, यानी सत्ताईस को शुक्रवार है फ्राइडे, और इकतीस को नहीं तीस को हो गया आपका मंडे, और इनकी Record Date की कब है?
हम्म। हम्म। अट्ठाईस हाँ तीस। तीस को हाँ।
आ, नहीं
सीमेंस की तीस को
हिंदुस्तान जिंक की Record Date तीस है, सीमेंस की Record Date इकतीस जनवरी है और सीसीएल प्रोडक्ट्स का रिकॉर्ड और Ex Date दोनों एक फरवरी।
हम्म हम्म दोनों ही एक फरवरी को है।
हम्म।
ओके, तो ये बड़ी है। तो अब इनके एडजस्टमेंट कैसे होंगे, ये ये बड़ा सवाल है।
हम्म।
जरा इस पर आशु सर आपने कुछ गौर फरमाया है कि ये ये समस्या जो आने वाली है इसके ऊपर कुछ सोचा है?
अनिल जी, एक क्लैरिफिकेशन आ जाएगी इसकी, इसकी आ जाएगी, क्योंकि ये सबके लिए एक है, इसमें कुछ मतलब ये ऐसा है कि इसको अभी सॉर्ट हो जाएगा ये।
हम्म हम्म
आई थिंक कल से जब ये जब से चालू होगा इमीडिएटली इसमें कुछ ना कुछ क्लैरिफिकेशन आ जाएगा, सॉर्ट हो जाएगा।
बट I think existing वालों का क्या होगा? बिकॉज चलिए आने वाले का तो सर मान लिया कि अब आप एक्स और रिकॉर्ड सेम रखेंगे, और जिन्होंने पहले जैसे हिंदुस्तान जिंक है, सीमेंस है, कुछ और भी काउंटर्स हैं जिन्होंने ऑलरेडी अनाउंस कर दिया है, वहां पर क्या होगा?
हम्म हम्म
या तो फिर Ex Date को भी Record Date की तरह ही रखना चाहिए, वो चेंज होना चाहिए, या फिर आप हिंदुस्तान जिंक तो खरीद सकते हैं सत्ताईस को, तीस को आपके अकाउंट में भी होगा, दोनों तरफ का आपको फायदा भी मिल सकता है सर इसमें।
या फिर ये हो सकता है कि आपका अगर समझो हो रहा है, सपोज आपका सत्ताईस तारीख को Ex Date है हिंदुस्तान जिंक की, ठीक है, और आप तीस तारीख को Record Date है, और अगर तीस तारीख की Record Date के पहले ही मार्केट खुलने के पहले अगर अकाउंट में शेयर आपको वो गिन लिए जाए तो उसका एडजस्टमेंट हो सकता है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म। हो सकता है।
सो आई थिंक एक बार यहाँ पर क्लेरिफिकेशन क्लियरिंग कॉर्पोरेशंस की तरफ से चाहिए और एक्सचेंजेस की तरफ से चाहिए कि एग्जैक्टली होने वाला क्या है, ये है।
हम्म।
सो कंफ्यूजन है और इस कंफ्यूजन में आप कोई भी शेयर खरीदें या बेचें तो ध्यान में जरूर रखें, ऐसा ना हो कि आपका मतलब आपने कुछ कैलकुलेशन और की हो और इस पर कोई किसी की विशेष टिप्पणी आपकी, आप में से किसी को कुछ समझ में आया हो, कुणाल जी, राकेश जी, बाकी हमारे जितने एक्सपर्ट हैं, किसी ने कोई देखा हो कि इसमें क्या एडजस्टमेंट हो सकता है, क्योंकि 27 तारीख से हम T+1 में जा रहे हैं, करेक्ट?
कंफ्यूजन होगा सर। हम्म। ध्यान रखिएगा, हाँ। हम्म। हम्म।
तो T+1 में जाने के बाद Record Date और Ex Date का एडजस्टमेंट कैसे क्या होगा, अगर आप कोई पता लगा पाए और कर पाए तो बताइए जरूर। लेकिन फिलहाल ये जरूर है कि पूरी तरह से कंफ्यूजन तो है।
कंफ्यूजन होगा सर इसमें। आई थिंक ऑलरेडी अनाउंस्ड वाले में होगा जब तक एक्सचेंज की तरफ से कुछ निकल कर नहीं आता इसमें।
हम्म। हमारी टीम भी इस पर लगी है, कोशिश कर रही है और एक्सचेंजेस से ब्रजेश भी बात कर रहे हैं, क्लियरिंग कॉर्पोरेशन से बात कर रहे हैं। आगे चलते हुए देखना होगा Ex Date और साथ ही साथ किस तरह से आपको Record Date का एडजस्टमेंट बनाना पड़ेगा।